लेक्चर नमबर आज हमारा 81 है, चिप्टर नमबर हमारा 8 चल रहे है, और MF की हमारी क्लास हो रही है वही साथ, हम करने जा रहे हैं, कस्टमर and 4P's, सरी यह क्या चीज़ होती है, क्योंकि अगर आपको याद हो, कल से हमारा जो लेक्चर स्टार्ट हुआ हुआ है, वो हुआ इंटर्नल अनलेसिस का, इंटर्नल अनलेसिस में मैं आपको कहा था कि दो तीन थीरी हैं, जो के इंपॉर्टंस रखती हैं, जिसमें स्वाट अनलेसिस, जिसमें वैल्यू चेन है, जिसमें कॉम्पॉर्टंस रखती हैं तीन थीरी और इनको सॉल्ट करने के लिए हमें करती हैं उनको वहां पर support करने के लिए supportive argument देने के लिए आपको यह डिटा चाहिए तो जैसा कि हम बात करते हैं हमारा first जो सीन है यहां पर customer का सीन है customer क्या चीज होती है देखिये बड़ी एक उंदा सी चीज है वह उंदा सी चीज क्या है कि मार्केट में दो लोग काम करते हैं मिलके मार्किट मेंच दो लोग क काम करते हैं मिलके एक वो जिसको जरूरत है जिसका जिसकी नीड है और एक वो जिसकी नीड है अहार ये क्या बख्वास कर दी है आपको दो दो नीडèmes वे एक मीड दूसरी नीड जार बात को बatu समझते हैं मार्किट में दो लोग मिलके काम करते हैं एक वो लोग जिनकी नीड है गुड्स या सर्विस ऐसा बन्दा जिसने अपनी नीड को सैटिस्फाइ करना है उसको या तो गुड्स से सैटिस्फेक्शन मेलेगी या सर्विस मिसाल के तोर पर मुझे भूग लगी। या मुझे खान खाना खाना है वो गुड है और जो खाना बना के बेच रहे हैं वो सर्वेस है कैसी मज़ेगी बात हुई ना मैं खाना खाना किसी रेस्टरेंट चला गया किसी दुकान पे चला गया किसी डेडी पे चला गया और जागे का पहीजन नांचने दे दो तो जैसे ही मैंने उसे कहा भाईजन नान्चने दे दो तो क्या हुआ उसने नान्चने और रेड़ी कुक करके रखे हुए थे वो goods है और वो जो मुझे प्रोवाइड कर रहा है वहाँ पे service cooking की service और serve तरने की service वो क्या हुई वो एक service हो गई तो इसका मतलब क्या हुआ एक ऐसा बंदा जिसको खाने की जरूरत है वो गया अपनी जरूरत के साथ और एक ऐसा बंदा जिसको पैसों की जरूरत है जिसको पैसों की जरूरत है वो मार्केट में goods and service goods and service goods and service manufacture करेगा manufacture करेगा और पैसे कमाएगा बिल्कुल simple सी बात है इसका मतलब क्या हुआ इसकी अगर बात करें तो ये हम बात कर रहे हैं customer की और इसकी अगर बात करें तो ये हम बात कर रहे हैं supplier की क्या हर इंसान supplier बन सकता है नहीं सर हर इंसान supplier क्यों नहीं बन सकता analysis आता है क्या आता है यहीं पे market analysis आता है यह market analysis क्या चीज है बुक में नहीं है सर्फ मैं आपको बाइद आवे बताऊंगा आपके अपने solid words के लिए जिसको आप English में translate करके लिख सकें देखो होता क्या है दुनिया में जितने भी कारोबार होते हैं वो दो तरीकों से चलते हैं एक profit कमाने की नियत से और number two लोगों की मदद करने की नियत से इसके इलावा को तीसरी नियत है नहीं दुनिया में जितने भी कारोबार है लेकिन कारोबार होते कैसे है जो supplier है जो manufacturer है यहां जो service provider है वो करता किन basis पर identification है कि मैंने क्या चीज़ बना नहीं है बड़ी simple सी बात है जो supplier है जो supplier है यहां जो manufacturer है यहां जो manufacturer है दोनों एकी चीज़ है यहां जो manufacturer है Question mark है यह क्या चीज़ manufacture करे ठीक है यह कौन सी goods यहां service को choose करें और manufacture करके अपनी need to earn money to earn money fulfill करें तो बड़ी simple सी बात है इंको market को analyze करना पड़ेगा market में analyze किस चीज़ को किया जाता है market में analyze किया जाता है customer, customer नहीं market में analyze किया जाता है what kind of what kind of what kind of problem what kind of problem can be faced can be faced by number of people number of people मतलब क्या हुआ large यह small number of people नहीं मैंने लिखा market में ऐसी कौन सी चीज़ है जो लोग महसूस करते हैं कि उनके लिए problem है जैसे कि मैं सुबह उठा गाड़ी पंक्चर तो मैंने महसूस किया काश इस टाइम कोई पंक्चर लगाने वाला मेरे पास होता तो मैं टाइम पे college पहुंच जाता मैं सुबह उठा गरम पानी नहीं है काश कोई electric geezer होता तो मैं दो मिनट में on करके पानी गरम करके नहा के आ जाता मैं सुबह उठा कपड़े स्तरी नहीं है काश कोई ऐसी service होती कि मैं अपने हफ़ते के कपड़े दे देता वो मुझे उसको express करके ठीक है वो मेरे घर पे पहुंचा देते तो जो यह काश काश हैं अगर गोर से देखो तो यह काश काश हैं क्या काश काश itself problems है काश काश itself problems है और एक manufacturer और supplier की responsibility क्या है manufacturer और supplier की responsibility क्या है manufacturer और supplier की responsibility है उस काश को उस काश को मैं लिख देता हूं यहाँ पर उस काश को सॉल्व करना उस काश का सुल्यूशन निकालना मतलब क्या हुआ मतलब लोगों को प्राब्लम आती है आप उन प्राब्लम का सुल्यूशन निकालो आप उन प्राब्लम का सुल्यूशन निकालो तो वो solution क्या हो सकता है या तो good यो सकती है जा तो good यो सकती है या service हो सकती है वो solution या तो good यो सकती है या service हो सकती है कपड़ इस तरी नहीं थे गीजर नहीं था मेरे पास electric geожалуйER बनाना मैंने एक ऐस ऐस solution निकाल दिया जो 10 मिनट में instantly पानी गरम कर दे तो मैंने गुड बनाया कपड़े इस तरी नहीं है तो मैंने एक सर्विस निकाल दी भाई साब हफते का कपड़े दे इस तरी करके आपके घर से आएंगे उठाएंगे इस तरी करके घर पे चोड़के जाएंगे और आप हमें बता दीजे हम उसी टाइम आया करेंगे जिस टाइम आप अवेलिबल हो और आपको दुबारा बताने की जोड़ी निस तरफ एक दफ़ा बता दे बार बार हम खुद आपकी भी तश्रीफ लेगे आएंगे और आपके कपड़े प्रेस करके बेथरीन सावसूथ दो के आपके घर पे छोड़के भी जाएंगे और आपसे हिसाब महीने बात कर लिया करेंगे तो मैंने सर्विस दे दी तब मैंने सर्विस दे दी इसका मतलब क्या हुआ आपकी जो प्राबलम थी जो प्राबलम थी उसको मैंने solution प्रोवाइड किया अब जब manufacturer उसका solution प्रोवाइड करता है तो क्या वो free of cost होता है? नहीं, कतन नहीं, हमेशा वो उसकी fee चार्ज करता है, हमेशा उसकी price चार्ज करता है यह जो price है, जो fee है, वो इतनी चार्ज करेगा कि manufacturer को profit भी होगा यह सारा scenario क्या कहलाएगा? market analysis आपने market में जाना है, अपने customer को identify करना है और किस बेस्ट पे करना है कि problem क्या है? जो customer problem face कर रहा है, क्या आप उसका solution provide कर सकते हो? तो अगर तो provide कर सकते हो, तो आप service provider बन जाओगे, यहाँ फिर आप goods manufacturer बन जाओगे अगर goods manufacturing यह service provider बन गए, तो आप solution को sale करोगे तो आप solution को sale करोगे solution को sale करके आप उनसे price charge करोगे, अगर price charge करोगे तो आपको profit होगा और profit ही motivating factor भी है आपका profit motivating factor भी है आपका profit motivating factor भी है आपका किस चीज में motivating factor है आपका कि आपने services render की आपने goods render किये आपने cost of production जो के कल हमने topic discuss किया उसको यहाँ पर involve किया और फिर उसके बाद एक ऐसी product develop कर ली जो लोगों की problem को solution में provide कर देती है जो लोगों की problem होती है उनको convert करती है solution में और लोग उसे खुश हो जाते है कहानी खतम हो गई यहीं पर तो इसका मतलब क्या हुआ हमने जब भी market में किसी चीज को बेचना होता है बलकि चीज नहीं बेची जाती है हमेशा क्या बेचे जाते हैं solutions बेचे जाते हैं यह बात याद रखिएगा हमेशा market में solutions बेचे जाते हैं हमेशा market में solutions बेचे जाते हैं कभी भी चीजें नहीं बेची जाती हमेशा बात याद रखिएगा solution बेचोगे तो लोग आप से चीज खरीदेंगे अब एक next stage आती है solution हमने बना लिया solution हमने बना लिया solution तो हमने बना लिया वो यहां तो good सी यहां तो वो good सी यहां वो service से यह हमारा solution बनी गया अब इस solution की main चीज़ आती है कि customer क्या हमारा solution ही खरीदे क्या customer के पास इसके इलावा कोई और solution है ही नहीं मार्केट में क्या सिरफ हमी वो लोग हैं जो solution बना रहे हैं और भी company solution बना रहे हैं अगर तो और भी company solution बना रहे हैं तो porter की five forces अपलाए होगी आपके ओपर ठीक है? product life cycle अपलाए होगी आपके ओपर फिर उसके बाद strategic grouping आपके ओपर अपलाए होगी SWOT analysis आपके ओपर अपलाए होगा है ना मज़े की बाद फिर अगर ज्यादा solution बना रहे हो तो BCG group आपके ओपर अपलाए होगा interestingly बात एक ही है इतना कुछ अपलाए होगया से internal factors में क्या अपलाए होगा? बलके core competency और ये resources वगरा यहीं से बनेंगे यहीं से ये चीज़ें develop होगी तो इसका मतलब क्या हुआ customer हमारा solution क्यों खरीदे? हमारा customer solution तब खरीदेगा जब customer को value मिलेगी सर ये value क्या है? अभी बताने लगा और customer की need 100% satisfy हो जाएगी 100% satisfaction 100% satisfaction customer हमारा solution तब खरीदेगा जब उसको value मिलेगी value ये चीज़ होती है सर जरना देखो customer के दिमाग में हमेशा से एक चीज़ customer के दिमाग में हमेशा से एक चीज़ बैटी होती है और वो चीज़ क्या होती है customer के दिमाग वो चीज़ होती है भाई कि मैं जितनी प्राइस पे कर रहा हूं मैं जितनी प्राइस पे कर रहा हूं क्या वो जस्टिफाइबल है क्या वो जस्टिफाइबल है क्योंकि देखो कस्टमर ना बड़ा कमाल का कस्टमर बड़ा होशार है कस्टमर को पता है कस्टमर को पता है मार्किट में ऐसा सुलूशन कितने लोग प्रोवाइड कर रहे हैं कस्टमर नोज एवरिटिंग ना तो फिर कस्टमर आपकी प्रॉड़क को उससे जो यूटिलिटी उसको मिल रही है जो अफादी है जो बैनिफिट मिल रहा है उसके साथ प्राइस को मैच करेगा कि दूसरों की प्रॉड़क का जा सकता हूँ डिलिवरी हो ओम डिलिवरी फ्री होगी क्या वह इंस्टॉल भी करके जाएंगे क्या मुझे इतनी सहुलत देते हैं कि मैं अपने ऑफिस में बैटके डैबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से पेमट करूं और मेरे घर जाने से पहले अगर मेरे भाई बहन मेरे म यागर हो बीवी बचय मुझों नी के मुझोद्गी में वह डिलिवर करके चले जाएंगे क्या यह सब पॉसिबिलिटी है अगर तो है तो कमाल है अगर तो है तो कमाल है जो मैंने इतनी बोली पॉसिबिलिटी इसी से एक कांसेप्ट निकल आया वैल्यू जेन का वैल्यू famous इनताई famous theory बन गई value chain इनताई famous थी value chain थीक है? इनताई famous theory बन गई तो हुआ क्या? इन सारी चीज़ों को customer अपने mind में रखते है और comparison करते है आपकी product के साथ with reference to other products तो जब दूसरे हों की product साथ मेच अप करती है तो value generate होती है अगर तो आपकी product ज्यादा value दे रही है customer को तो customer आपकी product को retain करेगा बार बार खरीदेगा अगर इसका मतलब value at par हुई क्या हुई? at par at par customer की उमंगों पे पूरा उतरी price जो उसने दी और उसके बाद जो benefit उसको मिला जो benefit मिला ठीक है? तो customer retain हो जाएगा customer retain हो जाएगा retain का मतलब वो loyal हो जाएगा loyal का मतलब वो बार बार आपकी चीज़ खरीदेगा वो किसी और company की तरफ नहीं देखेगा अगर ऐसा ना हुआ तो customer shift कर जाएगा customer shift कर जाएगा मतलब वो किसी substitute को substitute को prefer करेगा यह बात याद रखिएगा हमेशा तो मारकेट को एनलाइस करते हुए हमेशा हर कमपनी इस चीज़ को माइंड में रखना चाहिए मज़ेगी बात बताओ काफी लोग इन चीज़ों को पढ़ात और रहे होते हैं जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ मैं काफी लोग टीचर्स की बात यह अपनी बात करो पढ़ात हो रहे होते हैं लेकिन क्या हम लोग इसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में भी कर रहे होते हैं अगर कर रहे हैं तो फिर मुझे बताइए कॉमेंट कर दीज़ेगा ठीक है वाटसअप के उपर आपको क्या लगता है कि आपने जितनी भी प्राड़क्ट्स की अभी तक जितनी भी प्राड़क्ट्स को यूज किया जितनी भी सर्वेसेस को यूज किया क्या आपको उसमें ये चीज़ नजर आई उसमें वेल्यू नजर आई अगर आई तो वेल अन गुड मुझे WhatsApp पे बताईएगा कि कौन कौन सी companies हैं जिनकी आपने products यूज करी अभी तक और आपको ये वाकिए में जो price आपने pay करी वो justifiable थी और क्यों justifiable थी number two 100% satisfaction का मतलब क्या हुआ मैं किसी product को use करता हूँ मैं fridge लेके आता हूँ मैं fridge लेके आता हूँ मुझे after service भी मिल रही है मुझे free home delivery भी मिल रही है मेरे गर आफिस में बैटे बैटे घर पे fridge बी इंस्टाल हो गया बगएर खोफ और खतर के ये कोई problem होगी लेकिन भाई सब fridge तीन महीने बाद after three months after three months after three months complain होगी after three months वो क्या हो जाता है? faulty हो जाता है उसके अंदर से आवादे आना शुरू हो जाती है compressor ठीक काम नहीं करता cooling नहीं करना शुरू करता तो फिर क्या हुआ? मुझे phone करना पड़ेगा after service वालों को वो आके ठीक करके जाएंगे उसके बाद फिर दो महीने बाद पिरिये मसला continuously एक साल में तीन मसले आगे तो क्या मैं अपने fridge से satisfy हुआ? नहीं हुआ क्यों? क्योंके जब मैंने fridge लिया था तो मैंने already सोच लिया था कि पहले 4-5-6 साल तो इसने खराब होने ही नहीं है नहीं चीज़ तो ऐसे ही होती है आपका cell phone भी है वो आपकी वक्ती तोर पे जरूरत को पूरा कर दे लेकिन इन लॉंगर पिरियोड ऑफ टाइम क्योंके these are all durable things if they are durable goods they have to satisfy your need or want for the longer period of time not for the shorter period of time span of जो पिरियोड है वो बड़ा होना चाहिए तभी हमारी need 100% satisfy होगी तभी हमारी need 100% satisfy होगी otherwise हम कभी भी 100% satisfaction नहीं ले सकेंगे otherwise हम कभी भी 100% satisfaction नहीं ले सकेंगे और customer फिर से shift हो जाएगा customer फिर से shift भी होगा plus वो एक और काम करेगा वो bad referral marketing करेगा referral referral marketing करेगा ये सर बैड referral marketing क्या चीज़ है अरे भाई वो लोगों को बताएगा या डॉलन्स दा हायर दा अग्री दा फरी जना लहीं पैन मेल एक याई सां दस देंदे वेचर एक मीने दे वेचर एक साल दे वेचर दस वरी खराब होया है ठीक है आपको होगे अपने कजन को अपने दोस्त को ना यार छोड़ परे ये सिर्फ उंची दुकान फीका पकवान वली बाते हैं छोड़ दे बकवास चीज़ें जैसे नज़र आते हैं वैसे है नहीं है तो इस बेतर है तो गरी का इसी लगवाने से बेतर है हायर का लगवाने मिसाल दे रहा हूं मैं बैड मार्केटिंग नहीं कर रहा है I'm just telling you ठीक है गरी बहुत अच्छा इसी है हायर बहुत कमाल के इसी है ठीक है आप अपने तोर पे इसको देखिएगा मैं किसी की bad referral marketing नहीं गर रहा तो जब ऐसा होना शुरू होगा तो जो potential customer है अगर bad referral marketing हुई तो जो आपका potential customer है जो आपका potential customer है वो क्या करेगा? वो shift हो जाएगा वो क्या होगा? shift हो जाएगा यानि कि जो बंदा ग्री का ऐसी लेना चाहता था वो लेने से पहले ही shift हो जाएगा तो इसका मतलब एक product का solution बना के उसको sale करने के बाद इन दो बातों का भी खयाल आपने खुदी रखने है इन दो बातों का खयाल भी आपने खुदी रखने है ये बाहर से आके कोई आपका competitor आपको damage नहीं करेगा ये आपकी खुद की service ये आपको damage कर देगी तो यहीं से एक नया concept निकलाया और उसको कहा गया four piece of market four piece of market sir ये four piece of market क्यों निकले क्योंके हमने इन चीज़ों को maintain करना है हमने इन चीज़ों को maintain करना है हमने इन चीज़ों को maintain करना है तो जिसकी वज़ा से हमारे पास four piece of market निकले sir मुझे एक बात बताईए ये four piece of market क्या है it's a kind of analysis it's a kind of analysis जिसमें हम four piece को discuss करते हैं जैसा कि first piece क्या हुआ first piece क्या हुआ price बल्के first piece को product करते है product करते है second piece क्या हुआ second piece price हुई third piece क्या हुआ third piece place हुई और fourth piece क्या हुआ fourth piece promotion हुई साहिब मुझे हमें बारी-बारी बताएं हमें मज़ा आया इसको सुनके प्रॉड़क्ट प्राइस प्लेस पर्मोशन ये चार पी बन गे इसके इनिशिल्स चार पी बन गे से थोड़ा सा डीटेल में बताएं प्रॉड़क का सार मतलब क्या हुआ तो हम यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं थोड़ा सा बोर्ड बलकिना बोर्ड सारे ही यूज़ करते हैं फिर बाद में आपको मैं दिखा दोगा ये प्रोजेक्टर बंद कर दीज़े चार तो सार थोड़ा सा बताएंगा ये फोर पीस के बारे में देखो यार फोर पीस एक ऐसा market analysis है अगर आप ठीक से करो तो बहुत कम companies हैं जो मार खाएंगी otherwise mostly companies इस सेनारियों में successful हो जाती है इस सेनारियों को अपने customer को longer period of time तक achieve करने के लिए हमारे पास फोर पीस आते हैं और फोर पीस में सबसे पहले सबसे पहले customer को delivery देने से पहले customer को choose करने से पहले हमने ये देखना होता है अभी अभी पड़ा के भाई problem क्या है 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 फिर उस problem का हमने solution बनाना है तो product ये बताती है तो ये जो product है product है product हमें बताती है कि जो हम solution present करने जा रहे हैं वो tangible होगा वो tangible good होगा hard form में good होगा या वो intangible good होगा जैसा कि हमने already इसको discuss कर लिया intangible good का मतलब वो service होगी ठीक है मिसाल के तोर पे वो tangible good है तो product में हमने ये भी decide करना है durable good बनाने जो longer period of time तक चलता रहे durable good बनाने या you can say कि जिसको हम कह सकते है fragile good जो जो बड़ी जल्दी खराब हो जाता तो इसको क्या नाम लेते है यार तो मेरे ना memory आज का तुछी down चल रही है और चीज़ें भूल जाती है मुझे या तो durable good होगा या अब देखो मैं रोज ऐसे goods का नाम लेता रहता हूँ और अब मुझे भूल गया खैर perishable वाव याद आ गया या परिशेबल good होगा या परिशेबल good होगा अब आप मेरे साथ रहिएगा क्योंकि अब यहीं से हम इसको case study को आगे लेके चलेंगे अगर हमने service देनी है अगर हमने service देनी है अगर हमने service provide करनी है तो वो कोई special service होगी कोई special type की service होगी जिसके लिए मैं license चाहिए license चाहिए या हम कोई भी normal service provide करके काम चला सकते है तो हमारी basically जो product है वो हमें ये decide करने पर मजबूर करती है कि इन में से कौन सी type को हम manufacture करने जा रहे है फिर उसके बाद product ही हमें बताती है product ही हमें बताती है product ही हमें बताती है कि हम trade करेंगे उसको या हम manufacturer बनेंगे अगर तो किसी और country में या ऐसी जगह पर या अलरेविध मेनेफेक्चर हो रहा है जो मेरे इलाके का seller उस manufacturer के पास ना पहुंच सके इतनी दूर manufacturer हो रहा है मेरी access है मैंने internet से उसको access किया मैंने physical जाके उसको access किया मैंने किसी भी तरीके से उसको access कर लिया और मैंने उसके साथ contact कई इसके और बाएजान अगले 5 साल ताक आप मल सिर्व मुझे bucks encouraging मैं आगे अपने पने आलाख़ के में बहुँंगा easily मैं मैंनेज कर सकता हूँ easily manageable है easily manageable है तो फिर क्या होगा फिर मैं खुद manufacturer बन जाओगा फिर मैं खुद manufacturer बन जाओगा इसके लिए एक बड़ी famous चीज होती है cost benefit benefit analysis analysis cost benefit analysis ये क्या चीज होती है cost benefit analysis आपने बच्पन में पढ़ा होगा कहां पढ़ा होगा बच्पन में आपने cost accounting में cost benefit analysis आपने CMA में पढ़ा होगा definitely पढ़ा होगा हाँ शायद इसका topic नहीं हो सकता कि separate से क्यों topic हो process costing में make or buy decision में basically यह होता है make or buy decision चलो इसके साथ में make or buy decision make and buy decision make and buy decision भाई साथ यह तो पढ़ा होगा आप इसे इंकार नहीं कर सकते यह तो आपने CMA में पढ़ा होगा है ठीक है न यह तो CMA में आप लगों ने पढ़ा होगा है तो इसका मतलब क्या हुआ basically वो जो चीज होती है वो इसी theory की मद से निकलता है वो इसी theory के background से निकला हुआ है clear हुई बात और वो किस की selection कर रहे है हम लोग product की selection कर रहे है ले जी product ने हमें बता दिया हम किस type का good बनाएंगे जो कि हमारे customer को क्या करेगा हमारे customer को यह सारे ingredient प्रोवाइट करेगा हमारे customer को यह वाले सारे ingredient प्रोवाइट करने वाला है that's cool फिर उसके बाद हमारे पास second P यात है उसका नाम है price उसका नाम क्या है price हमने decide कर लिया हम कौन सी product बनाने जा रहे है अब यहीं से price हमें बताता है price analysis हमें यह बताता है कि already उसका competitor market में available है competitor available है यह आपकी unique product है यह आपकी unique product है अगर तो market में competitor available है तो आपके पास pricing में दो options है एक predatory prices predatory pricing predatory pricing क्या होती है predatory pricing का मतलब है आपके पास already sufficient funds है sufficient funds है sufficient funds है और आप अपने competition को आप अपने competition को permanent basis पे kill करना चाहते हो खतम कर देना चाहते हो उसका गाटा उतार देना चाहते हो के भही मर जए हमारा competitor है तो फिर आप क्या करते हो आप predatory pricing use करते हो predatory pricing का मतलब अगर एक चीज की product 100 रुपया है एक product की price 100 रुपया है market में आप market में जाते ही जाते ही भाई जाते ही इसकी price 70 रुपय कर देते हो आपका competitor हिल गया कि यार एक ही करते ही एक ही करते ही 100 रुपय 80 रुपय कर दे 70 रुपय वारे ही नहीं खान दी आप बेच रहे चुप कर रहे आप मूँ बनाके बेची जा रहे हो आँखें बंद करके competitor कितने देर तक आपको बीट कर लेगा अगर आपके पास sufficient funds हैं तो competitor एक महीना दो महीना ठीक हैगा बाद में चला जाएगा business छोड़के क्यों क्योंके जैसे ही आपने predatory predatory कितने शिकारी price जैसे ही आपने शिकारी pricing strategy opt करनी है तो होगा क्या customer तो होगा क्या इससे जो customer है customer foreign attract होगा towards your product क्यों attract होगा क्योंके भाई आपकी product की price जो उसके competitor है उनसे बहुत ही कम है तो जिसकी वज़ा से competitors के लिए market में stand out करना possible नहीं है फिर उसके बाद हमारे पास एक और competitor में एक और pricing आती है अगर competitor है तो उसको क्या कहेंगे उसे कहेंगे market बलके नहीं competitive pricing ही कहेंगे बलके नहीं competitive को पहले मारने वाली pricing कर लेते हैं dumping pricing dumping pricing dumping pricing dumping pricing dumping pricing क्या चीज धीज़ोती है dumping pricing को मैं explain कर देते हूं unique unlike उज़र आगे ले जाएंगे dumping pricing को मैं यहांपे यहीं पे explain कर दे dumping pricing क्या चीज़ोती है dumping pricing बात याद रखिएगा जब आपने मार्केट में मोनोपली क्रियेट करनी हो मोनोपली क्रियेट करनी हो आपने सभी कॉंपिटिटर्स को वाइप आउट कर देना हो तो आप कॉस्ट आफ प्रोड़क्शन से कम प्राइस रखते हो cost of production से भी कम price रखते हो मिसाल के तोर पे एक product है उसकी cost of production है उसको produce करने की cost है 20 रूपे और वो market में किस price पे बिक रही है मिसाल के तोर पे वो price पे बिक रही है 25 रूपे आप market में इसको बेचते ही 17 रूपे पे हो जो आपकी sale price होगी वो क्या होगी 17 रूपे वो क्या होगी 17 रूपे तो इससे होगा क्या क्यूंकि आपको भी पता है जो आपकी competitor है यहां पे आपकी cost of production 20 रूपे है आप फिर भी 3 रूपे नीचे करके बेच रहे हो heavy losses बुक करते जा रहे हो तो इससे होगा क्या, जो आपका competitor है, एक तो वो बहुत ज़्यादा नराज होगा और foreign ही, इसमें तो फिर ज़रा time लेलेगा ना, predatory pricing में time लेलेगा लेकिन dumping pricing में foreign market से भाग जाएगा, क्योंकि उसके पास वहाँ पे खड़े होने का time ही नहीं है क्यों time नहीं है, क्योंकि आप इतने heavy losses बरदाश कर सकते हैं, क्योंकि आपने monopoly create करनी है और आपने कौन सी strategies के लिए opt करनी होती है dumping prices में dumping जब pricing हो तो इसमें loss leading strategy, loss leading strategy opt करते हैं loss leading strategy opt करते हैं, क्या भाई साब हम काफी अरसे तक loss book कर सकते हैं, कोई problem ही नहीं है मरो और ना उजड़े हैने होते हैं, मारके भगाओ और खुद market के king बन जाओ और खुद क्या बन जाओ, market leader बन जाओ, क्या बन जाओ भाई साब, इस सारे काम के बाद क्या बन जाओ, market leader अगर आपकी product unique है, तो फिर आप क्या करते हैं, अगर आपकी product unique है, आपके बस दो options होती है number one, price skimming, price skimming, मतलब price skim क्या कहती है, अगर unique product है, unique product है, तो high price charge करो तो high price charge करो, अच्छा, product unique होगी तो लोग high price pay करेंगे, नहीं, इसके साथ हमें promotional activity जोड़ना पड़ेंगी इसके साथ हमें promotional activity जोड़ना पड़ेंगी, करवाता हूं वो कैसे जोड़ेंगे, unique price skimming का मतलब क्या, अगर product unique, तो high price charge करो अगर product normal है, तो market competitive price charge करो, अगर product unique नहीं है, normal product है, तो आप skim नहीं कर सकते फिर आप market competitive price charge करेंगे, market competitive price charge करेंगे, जो market में price चल रही है, उसी substitute की आप वोई price charge करेंगे फिर उसके बाद हमारे पास एक और pricing strategy आती है, dynamic pricing strategy dynamic pricing strategy, ये क्या होती है, dynamic pricing का मतलब क्या होता है, अगर demand ज्यादा है, अगर आपकी product की demand ज्यादा हो रही है, तो भाई साब आपके पास right है, choice है, time है, मोका है, price ज्यादा कर दो, अगर demand कम हो रही है, अगर demand कम हो रही है तो भाई साब आपके पास मौका है, choice है, price कम कर दो तो हमारे पास कुल मिला के कुछ ये चार किसम की pricing strategies हैं जो हमारे four piece में हमें बताती है कि आपकी market में standing कहां पे है उस product standing के लिहाज से आप अपनी price को set करें फिर उसके बाद हमारे पास third P आता है और third P का नाम क्या है, place place हमें क्या बताता है place हमें ये बताता है कि अगर आप manufacturer हैं अगर आप manufacturer हैं तो भाई साब distribution channel बनाओ क्या बनाओ? distribution channel distribution channel बनाओ सर ये distribution channel क्या होता है? देखो बड़े बात को बहुत से समझते हैं अराम से मज़े से समझते हैं आपकी factory है, आपकी factory है कराची में factory है कराची में और आप हम बना रहे हैं shoes हम बना रहे है shoes तो जो lahore के customer है वो हमारा shoes कैसे खरीदे है? तो हमारे पास दो options हैं अगर हमने माल बेचना है तो यहां तो हम physical outlet खोट के बना लें यहां तो physical outlets खोट के बना लें ठीक है? पूरे पाकिस्तान में physical outlets बना लें अगर हम पूरे पाकिस्तान में physical outlets खुद के बनाते हैं तो इसका मतलब हमें Capital Expenditure करना पड़ेगा इसका मतलब हमें Capital Expenditure करना पड़ेगा अगर हम Capital Expenditure कर रहे हैं यह तबी suitable है अगर हम Well Recognized Brand है अगर हम brand हैं या brand बनने जा रहे हैं स्ट्राटिजी है कि हमने प्रॉट्ट को ब्रैंड में करना है तब हमें जरूरत आप इसको केप्चर कर रहे हैं तो हमने इसको ब्रैंड में कनवर्ट करना है तो फिर कैपिटल एक्सपेंडीचर करना पड़ेगा फिजिकल आउटरट बनाने पड़ेंगे अगर ऐसा नहीं है अगर ऐसा नहीं है तो हम क्या करते हैं हम डिस्ट्रीब्यूशन प्रोवाइड करते हैं हम डिस्ट्रीब्यूशन प्रोवाइड करते हैं वो क्या होती है हम जितने भी आलरेडी लाहोर में, कराची में, इसलामबाद में, पिशावर में, स्यालकोर्ट में, सिंद में, किसी भी आलरेडी शॉप्स हैं, जो आलरेडी शू सेलर हैं, जो आलरेडी शू सेलर हैं, हम उनकी दुकानों में जाके शू रैक्स बना लेते हैं, शू रैक्स लगा लेते हैं Shoe Racks लगा लेते हैं Sir tee Shoe Racks क्या होते हैं उन्हें कहते हैं भाई आपकी दुकान है इस में आयरेडी 10-15 टाइप के शोज हैं एक टाइप का शोज हमारा भी रख लें अगर शोज की प्राइस है अगर शोज की रीटेयल प्राइस है दो हजार रुपया आप दो हजार में शूस को बेचिएगा कमपनी को जो आपने कमपनी को पैसे वापिस करने है यानि कि जो हमें पैसे वापिस करने है वो आप कीजेगा सतना सो रुपया और इसका मतलब रीटेल का प्रॉफिट रीटेलर का प्रॉफिट कितना हुआ तो जो retailer है उसका profit कितना हुआ तो भाई जो retailer है उसका profit होगा 300 रुपया तो हम यह वारी deal distribution provide करके कर सकते हैं basically place हमें बताता है आपने ऐसी जगा को choose करना है ऐसी जगा को choose करना है इन दोनों की मदद से ऐसी जगा को choose करना है जो आपके customer जो आपके customer के walking distance पर हो walking distance पर हो अगर तो आपने physical market करनी है तो आपके customer की walking distance पर होना चाहिए customer आसानी से उस जगा पर पहुँच सके easily approachable होना चाहिए easily approachable वो जगा वो दुकान easily approachable होनी चाहिए easily approachable होनी чаहिए otherwise क्या होगा otherwise क्या होगा आपका customer आप तक पहुंच नहीं सकेगा उल्टा आपकी sale होने के बजाए stuck हो जाएगा आपका माल आपकी strategy अच्छी थी आपकी pricing strategy अच्छी थी आपकी product strategy अच्छी थी आपने हर चीज़ को ठीक से identify करके market में launch किया लेकिन हुआ क्या लेकिन हुआ यहाँ पे fail कर गए place नहीं ठीक choose की अगर place ठीक से choose नहीं की तो क्या होगा आपकी sale हो नहीं पाएगी conversion हो नहीं पाएगी conversion का मतलब physical goods को बेचके या services को बेचके पैसे कमाना उसे conversion कहते हैं वो हो नहीं पाएगी अगर आप online है अगर आप online है तो फिर भी आपने decide करने आपकी place कुन सी है क्या आपने amazon amazon दराज जरा बात को सुन लीजेगा मैं इनको promote नहीं कर रहा हूँ aliexpress जो already store बने हुए है online store बने हुए है इनके ओपर third party contract करने third party contract करने third party contract से मुराद इनके ओपर vendor बनके माल बेचने इनके ओपर vendor बनके माल बेचने यानिके इनके ओपर अपनी virtual दुकान खोल लेनी है और जो customer यहां से माल खरीदेगा यह आपको publicity देंगे और आपकी दुकान से माल बिकना शुरू होगा क्या ऐसे करने आपने या आपने खुद का self managed self managed online store open करने online store open करने अब यह मैं कब करूंगा फिर मुझे इसके ओपर cost benefit analysis करना पड़ेगा यह आहाहा यह वाली चीज़ हैं फिर मुझे इन चीज़ों के ओपर यह वाला cost and benefit analysis करना पड़ेगा के मैं खुद का store खुलूँ तो तब क्या फाइदा और अगर मैं already जो well established stores है उसके ओपर vendor बन जाओ तब क्या फाइदा इसमें कितनी cost आएगी इसकी marketing cost कितनी आएगी क्योंके self managed store को तो कोई भी नीना जानता इनको तो फिर सब जानते है हाँ अगर मैं इसके ओपर दुकान बना लेता हूँ virtual shop open कर लेता हूँ तो उसके क्या pros and cons है उसकी मुझे कितनी feces दिना पड़ेंगी उसकी मुझे promotional strategies कैसी बनाना पड़ेंगी वो एक अलग सरदर्द होगी तो इसका बतलब place हमें बताती है आपने अच्छी सी place decide कर ली फिर उसके बाद अब आप माल बेचोगे और माल बेचने के क्या जरूरी होता है promotion promotion देखो एक बात याद रखिये गा जो दिखता है जो दिखता है वो दिखता है ठीक है ये दिखता है ये हमारे इस मौश्रे की सबसे मनहूस चीज़ है ठीक है जो दिखता है वो बिखता है बेशक जो दिख रहा हो वो गलिट ही क्यूँ ना हो क्योंकर most of the time जो दिख रहा होता है वो हाती के दान्त होते है लेकिन वक्ती तोर पे तो बिख जाता है अपनी Product को Visible बनाओ, अपनी Product को Visible बनाओ मार्किट में, लोग आपकी Product को जाने, Visible बनाने के लिए क्या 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 करना पड़ेगा? आपको Advertisement करना पड़ेगी, भई किस चीज की Advertisement करना पड़ेगी? लोगों को बताना पड़ेगा कि हमने Product लॉज़ लॉज़ कर दी लोगों को बताना पड़ेगा हमने प्रॉड़ट लॉज़ कर दी और यह प्रॉड़ट कौन सी प्रॉब्लम का सल्यूशन है वाओ यह प्रॉड़ट कौन सी प्रॉब्लम का सल्यूशन है अगर हमारी प्रॉड़ट आपकी प्रॉब्लम का सल्यूशन है तो इसमें कितनी तरह की कितनी तरह की यूटिलिटी पाई जाती है कितनी तरह की खूबियां है कितनी तरह की अफादियत है अफादियात है ये ठीक है हमारी प्रॉड़क में कितनी तरह की अफादियात है पर्मोशन में बताया जाएगा कि price क्या है promotion में बताया जाएगा कि भाई आपको bog off मिल रहा के नहीं इसको bog off कहते है वैसे बच्पन सी सुना हुआ है आपने क्या होता है buy one buy one get one free promotion में बताया जाएगा भाई जान sale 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 बाजी 100% off नहीं है 60% off है summer sale लग गई है हमारी दुकान का दिर्वादा तोड़ के अंदर आ जाए आपने देखा हो गए ना ऐसे कि black friday लगता है basically वो सब promotional activities होती है promotion हमें बतायेगा कि भाई साब हमने इसकी marketing campaign कैसे चलानी है marketing campaign कैसे चलानी है इतना major concept है यह c o m p a i c o m p a i marketing campaign कैसे चलानी है promotion हमें बताएगा हमने अपनी product को packaging कैसे करनी है हमने अपनी product को packaging कैसे करनी है ताकि दूर से नज़र आए तो लोगों को अच्छी लगे आए कैची होनी चाहिए packaging promotion हमें बताएगा कि हमने customer को loyalty cards देने है loyalty cards sir यह loyalty cards क्या होते है बड़ी simple सी बात है अगर आप एक दुकान से shopping कर रहे हो अगर आप इनकी product बार बार खरीद रहे हो तो यह आपको अपना loyal member बनाने के लिए loyalty card दे देंगे और कहेंगे कि sir अब जब तक आप हमारी product खरीदते रहेंगे इस card के उपर आप card साथ लेकि आईएगा अगर 10,000 की product खरीदी तो आपको 5% discount अगर 20,000 की product खरीदी तो आपको 7% discount और अगर 30,000 की product खरीदी तो आपको 10% discount वाओ यार यह तो कमाल हो गया इतना discount दे रहे हो तो इसका मतलब क्या होगा मैं किसी और शॉप से और किसी और प्रॉडर की तरफ देखना भी नहीं चाहूंगा क्योंके मुझे वाँ पर discount नहीं मिलेगा तो इसे loyalty card कहते है promotion हमें बताएगा promotion हमें बताएगा हमें discount मिलेगा तो कब-कब discount मिलेगा summer clearance sale के उपर discount मिलेगा summer clearance के उपर मिलेगा यह winter clearance के उपर मिलेगा winter clearance c-l-a-r-a-n-c के मिलेगा यह सब चीजें promotion बताएगा promotion हमें बताएगा social media campaign चलानी है social media campaign चलानी है social media campaign चलानी है तो किस tribe की model को model को hire करेंगे जैसे आज कल आपने देखा होगा हुआ एक बच्ची है क्या नाम है उसका आईशा बच्ची है ठीक है मेरा दिल यह पुकारे मैं इदर गाना लिग देता हूँ मेरा दिल यह पुकारे आजा अच्छा वो क्या हुआ उसने बेटी ने एक किसी गाने पर dance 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 किया और वो viral होगी ठीक है मैं लिग देता हूँ अदर मेरा दिल यह गाना नहीं गारा यह पुकारे आजा अब हुआ क्या कई ब्रेंड ने इसको प्रोच किया कि भाई अपने इंस्टा के ओपर हमारी स्टोरी लगाई है हमारी प्रोडर्ट अख्तर लावा लाहूर दा पावा अख्तर लावा चलो वो भी लिख देता हूँ वो यहाँ पर लिख देता हूँ यार मुझ से इतना जुका नहीं जाता यहाँ पर लिख देता हूँ लाहूर दा पावा अख्तर लावा ठीक है नहीं लाग अब हुआ क्या इसको भी कई रेस्टोरेंट वालों ने बनाया अपने पास बुलाया और का भाई साब हमारा खाना खाते खाते आपने ये डायलॉग बोलना है तो इनको फ्री में नहीं अच्छे खासे पैसे चार्ज की इन दोनों ने इस बची ने और उस लहोर के पावे ने तो हुआ क्या भाई साब ये पर्मोशनल एक्टिविटीज का हिस्सा बन गे इसी तरह कई टिक टॉकर्स भी ऐसे गरते हैं ये सबी इनग्रीडिट मिलके आपकी प्रॉड़ट को फेमस आपकी प्रॉड़ट को सक्सेसफुल और आपकी कंपनी को प्रोग्रेसिव बनाने में मदद देते हैं और इसे हम माइनर मार्केट अनलिसिस कहते हैं मेजर तो बहुत बड़ी चीज होती है जैसे चेप्टर 7 और 8 को सम अप कर लो तो वो मीजर मार्केट अनलिसिस है तो यहीं पे अगर आपको याद हो तो हम पास पेपर कर रहे थे और पास पेपर में जब हमने पोर्टर की 5 फोर्सिस की थी और उसमें हमने एक प्रोमोशनल नहीं पोर्टर की 5 फोर्सिस नहीं प्रोडर लाइफ साइकल किया था तो उसमें हमने प्रोमोशनल प्रोमोशनल एक्टिविटीज थी प्रोमोशनल एक्टिविटीज थी चार नंबर का क्वेस्चन था कि अगर कोई प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट ए प्रॉडक्ट A introductory phase पे है तो उसकी क्या promotional strategy होनी चाहिए प्रॉडक्ट B growth stage पे है तो उसकी क्या promotional strategy होनी चाहिए product C maturity stage पे है तो उसकी क्या promotional strategy होनी चाहिए और product D declining phase में है declining phase में है तो उसकी क्या promotional strategy होनी चाहिए अब kindly क्या आप इन सारी चीज़ों को जो यहां से यहां तक मैंने लिखवा दी जो यहां से बड़की के लहोर के पावे तक मैंने लिखवा दी चलो यह कर लेते हैं क्या आप मुझे product life cycle का analysis करते हुए इन सभी चीज़ों को mind में रखते हुए क्या मुझे आप promotional strategy 4 mark के लिए बना के दे सकते हैं कि अगर introductory phase होगी तो हमने क्या करना है introductory phase है तो क्या अगर growth stage है तो इन में से कौन से ingredient लगाए हम यहां पे आपने ingredient यहीं से pick करना है और कुछ नहीं करना है इन ग्रेडियन्ट सारे मैंने लिख दिये सिर्फ दिमाग इस्तमाल करो यह पूरे का पुरा लेक्चर में मैंने आपको समझा दिये दिमाग इस्तमाल कहां कहां पे कैसे करना है तो भई आपको पता है growth stage में price क्या होती है maturity stage में price क्या होती है research and development कितना होता है? company का revenue कितना होता है? competition कितना severe होता है? आपको इन सभी stages में पता है यहां पे जब आए dumping prices पे आए यहां dynamic pricing में आए यहां हम price game में आए तो इसमें भी clear पता है promotion इसको कैसे back करेगी promotion इसको कैसे supplement करेगी तो इन सब को माइंड में रखते हुए काइनली आपके होवक के तोर पे आपने इन चार प्रॉडट्स में, प्रॉडट्स स्टेजिस में A, B, C, D जिसमें इंट्रोड़क्टरी, ग्रोथ, मिचॉरिटी और डिकलाइन फेज आ रहे हैं, प्रमोशनल एक्टिविटी लिखके अ को प्तुर昨reme लिए बदक व जिले इने खाते हैं, भीक रखते हैं, प्रोड़क्ड़क़्ेशो के ड़ाईने था आपके गाले दोरे较 को में जिसका रदों सबत्थ एक्रिफिस तोरी का जिसमें एक्ट्टर रहे हूब प्रॉप्टर्स सेखाते हैं, प्रॉड़क्र कर च